नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM में। आज के इस वीडियो में हम India की सबसे पॉपुलर दो ब्रांड्स के टेरेस waterproofing chemicals को कंपेयर करेंगे और ये देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सा आपके लिए बेहतर है। तो ये दो केमिकल्स है Sika Cool Coat और Dr Fixit Newcoat Cool। ये दोनों ही सबसे ज़्यादा बिकने वाले हीट रिफ्लेक्टिंग वाटरप्रूफ कोटिंग है। पर आपको इनमें से कौन सा केमिकल कब, कहाँ और क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, ये हम यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। और लास्ट में हम इन दोनों ही केमिकल्स को रेटिंग देंगे बेस्ड ऑन which आप ये डिसीजन ले सकते हैं। तो चलिए अब बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से शुरू करते हैं इनके प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन से। At first talking about Sika cool coat, ये एक सिंगल कंपोनेंट में अवेलेबल waterproofing लिक्विड है जिसे हम किसी भी सरफेस पे पेंट की तरह अप्लाई कर सकते हैं। ये क्या है कि एक्रेलिक बेस्ड है, तो सूखने के बाद एक पतली सी प्लास्टिक जैसी फिल्म बन जाती है इसमें, जिस कोटिंग से पानी अंदर नहीं घुस सकता। तो इस तरह से ये वाटरप्रूफ बन जाता है। ये आप कोई भी रूफ, स्लैब, टेरेस पे अप्लाई कर सकते हैं, फिर चाहे यह सरफेस नया हो या पुराना। और इसके अलावा बाकी कई जगह पे हम इसे अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। नेक्स्ट है Dr Fixit Newcoat Cool। ये भी एक एक्रेलिक बेस्ड लिक्विड है जो कि एक परफेक्ट फिनिश के साथ हमें एक स्मूथ waterproofing सरफेस प्रोवाइड करता है। और बाकी सभी properties Dr Fixit Newcoat Cool में भी Sika Cool Coat जैसी ही है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे इन दोनों ही केमिकल्स के एरिया ऑफ एप्लीकेशन की। इसमें भी पहले हम देखेंगे Sika Cool Coat के एरिया ऑफ एप्लीकेशन। ये आप घर के रूफ पे लगा सकते हैं, फिर चाहे ये स्लोप्ड हो या फ्लैट, फिर आरसीसी स्लैब पे, फिर रूफिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली सीमेंट बेस्ड एस्बेस्टोस शीट पे भी हम इसे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। फिर अपने टेरेस पे लाइम ट्रीटमेंट या बिटुमिन waterproofing ट्रीटमेंट ऑलरेडी की हुई है तो आप इस पे डायरेक्टली फिर से ये केमिकल इस्तेमाल कर सकते हैं। ये केमिकल waterproofing के अलावा बढ़िया हीट भी रिफ्लेक्ट करता है, जिससे कि हमारे घर का इंटीरियर जो है वो ठंडा रहता है। तो ये इसकी एक एडिशनल प्रॉपर्टी है अपार्ट फ्रॉम waterproofing, जिससे कि अगर आप इसको पूरा रूफ पे लगा दोगे तो क्या है कि डायरेक्ट सनलाइट जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी और आपके रूफ में एब्जॉर्ब नहीं होगी। Next Dr Fixit Newcoat Cool की बात करें तो इसे भी हम स्लोप्ड या फ्लैट रूफ और आरसीसी टेरेस पे अप्लाई कर सकते हैं। फिर ऑलरेडी अप्लाई की हुई waterproofing ट्रीटमेंट है आपके वहाँ पे, लाइक ब्रिक बैट कोबा, कंक्रीट या फिर एक्रेलिक कोटिंग, तो आप इस पे भी directly Dr Fixit Newcoat Cool को अप्लाई कर सकते हैं। पर एक चीज़ का ध्यान यहाँ पे ये रखना है कि इट शुड बी साउंड, इसका बेस एकदम स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, तब भी आप इसके ऊपर हमारा जो है केमिकल है वो अप्लाई कर सकते हैं, वरना क्या है कि वो सरफेस के साथ साथ हमारा जो केमिकल है वो भी निकल जाएगा। फिर हम इन दोनों ही केमिकल्स की प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। तो बात करते हैं Sika Cool Coat के बारे में। तो ये यूवी एंड वेदर रेजिस्टेंट है, यानी कि सूरज से आने वाली रेज के साथ साथ अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस जो है वो भी रिफ्लेक्ट हो जाती है और एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस जैसे कि हाई हीट वेव, तो इन सभी चीज़ों को दूर रखती है हमारे घर से।
फिर नेक्स्ट है आल्गे एंड फंजाई रेजिस्टेंट, यानी कि ये केमिकल हमारे सरफेस पे बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं प्रमोट करता, आल्गे और फंजाई इस पे ग्रो नहीं होंगे। Serves a heat reflecting surface keeping interior cooler. तो ये waterproofing के साथ साथ हमें एक बढ़िया सा हीट रिफ्लेक्टिंग सरफेस भी प्रोवाइड करता है, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात कर ली। तो ये इसकी बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट है एक्सीलेंट वेदर रेजिस्टेंट, मतलब कि जो हमने बात की कि अब एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस जैसे कि हीट एंड रेन, इनसे हमारे सरफेस को प्रोटेक्ट करके रखता है। ये सभी वो वाली प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि कंपनी क्लेम करती है, क्योंकि लास्ट में हम based on all this things and product review हम इनको रेटिंग देंगे, बेस्ड ऑन विच आप अपना डिसीजन ले सकते हैं, ना कि कंपनी जो क्लेम करती है उसके बेस पे। नेक्स्ट है क्रैक ब्रिजिंग। तो एक बार आपने ये केमिकल लगा दिया और जैसे ही ये सूख जाता है तो क्या है कि यह फ्लेक्सिबल कोटिंग है, तो ड्यू टू हीट एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या है कि हमारी जो क्रैक्स है, माइक्रो क्रैक्स जो सरफेस पे डेवलप होती है वो हीट होने से वाइड होती है और कूल होने से श्रिंक होती है। पर क्योंकि हमारा जो ड्राई सरफेस है, यानी कि हमने जो ये कोटिंग लगाया है वो फ्लेक्सिबल है, तो क्या है कि क्रैक के साथ साथ हमारा कोटिंग जो है वो स्ट्रेच हो जाएगा और श्रिंकेज के साथ फिर से वो श्रिंक हो जाता है। तो बढ़िया तरीके से ये क्रैक ब्रिज करता है। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ऐड की गई है, इसमें माइक्रोफाइबर्स रहते हैं। ये क्या है कि जैसे ही क्रैक डेवलप होती है हमारे सरफेस पे, ये जो रैंडमली स्प्रेडेड फाइबर्स है वो क्रैक के बीच में ब्रिज बन जाता है और हमारी क्रैक को वाइड नहीं होने देता। तो फ्लेक्सिबल के साथ साथ हमारा ये कोटिंग टफ भी है, इसमें स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होती है, तो ये क्रैक्स को सरफेस पे डेवलप ही नहीं होने देगा। नेक्स्ट है सूटेबल फॉर सेलाइन एनवायरनमेंट, मतलब कि एसिड रेन। एसिड रेन या फिर कोई भी ऐसे केमिकल से हमारे सरफेस को बचा करके रखता है। इससे क्या है कि हमारा कोटिंग जो है वो पपड़ी बनकर निकलने नहीं लगेगा, वो एकदम स्ट्रांगली बॉन्डेड ही रहेगा हमारे सरफेस से। Next, highly flexible and vapour permeable. तो फ्लेक्सिबिलिटी की तो हमने ऑलरेडी बात कर ली, पर ये दूसरा पॉइंट जो है वो है वेपर परमिएबल। ये कोटिंग ब्रीदेबल है, इसमें से वाटर जो है, पानी जो है वो पास तो नहीं हो सकता, पर वेपर जो है वो आराम से इसमें से पास हो सकता है, तो इसे ब्रीदेबल कोटिंग हम बोल सकते हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि सरफेस पे कोटिंग लगाने के बाद नीचे से अगर एयर आती है तो वो पूरा फूल जाता है और इस तरह से यह टूट के बिखरने लगता है, पर यह वेपर परमिएबल है, इसमें से हवा आराम से पास हो सकती है। नेक्स्ट है फास्ट एप्लीकेशन। क्योंकि ये सिंगल कंपोनेंट में अवेलेबल केमिकल है sika cool coat, तो आप इसे एकदम जल्दी से आराम से लगा सकते हैं, तो ये लगाने में भी बहुत कन्वीनियंट है। नेक्स्ट, एक्सीलेंट एडहेशन, यानी कि ये जो बॉन्ड बनाता है हमारे सरफेस के साथ वो एकदम अच्छी पकड़ बना लेता है ताकि वो आसानी से निकले नहीं। और इसीलिए हमें सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि इसका जो बेस है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि जिस बेस पे हम लगा रहे हैं वो स्ट्रॉन्ग नहीं है तो क्या है कि बेस के साथ साथ हमारा जो कोटिंग है वो भी निकल जाएगा। नेक्स्ट, इको फ्रेंडली। तो ये केमिकल कोई भी हार्मफुल कंपोनेंट से नहीं बनता जिससे ये हमें या फिर हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे doctor Fixit new coat cool के कैरेक्टरिस्टिक्स की।
तो ये भी वाटरप्रूफ है। तो इसका मेन पॉइंट जिसके लिए ये केमिकल बना है, ये है waterproofing. ये पानी को इसमें से बिल्कुल पास नहीं होने देता और इसीलिए ये एक बेहतरीन waterproofing chemical प्रूव हुआ है। नेक्स्ट है resilience and crack bridging. Resilience यानी कि एबिलिटी टू रिकवर। जैसे ही इस पर क्रैक्स डेवलप होती है तो ये भी केमिकल क्या है कि फ्लेक्सिबल कोटिंग देता है हमें, तो क्रैक के साथ साथ ये कोटिंग भी रिकवर होता है dr fixit newcoat cool, और क्रैक्स के बीच में ब्रिज बन जाता है, तो इतनी आसानी से ये कोटिंग भी निकलेगा नहीं। और इससे रिलेटेड नेक्स्ट पॉइंट ये भी है कि ये लॉन्ग टर्म ड्यूरेबल है, ये ज़्यादा टिकता है, इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट एप्लीकेशन एडवांटेज, मतलब हम इसे बहुत आसानी से लगा सकते हैं डायरेक्टली ऑन द सरफेस, इसके लिए कोई अलग से ट्रीटमेंट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। नेक्स्ट, ये भी इको फ्रेंडली है, हमें या फिर हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाता। नेक्स्ट, रिड्यूसेस हीट कंडक्टिविटी, यानी कि ये non conductor of heat prove हुआ है, इसमें से हीट जो है वो ट्रांसफ़र इजीली नहीं हो सकती, इतना कंडक्टिव नहीं है, तो हमारा सरफेस जो है वो हीट को फिर से रिफ्लेक्ट कर सकता है, serves as a heat reflecting surface keeping interior cooler. तो ये भी Sika cool coat की तरह हमारे घर का इंटीरियर को ठंडा रखता है। फिर यूवी एंड आईआर रेजिस्टेंट, तो सूरज से आने वाले अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस और इंफ्रारेड रेज को हमारे घर से दूर रखता है, इजीली रिफ्लेक्ट कर देता है। तो क्या है कि हमारा स्ट्रक्चर डिटीरियोरेट भी नहीं होता। तो ये थी मेन कैरेक्टरिस्टिक्स इन दोनों ही केमिकल्स, जिससे कि हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये दोनों कंपैरेटिवली सेम है। तो अभी आप कंफ्यूज होंगे कि इन दोनों में से आपको कौन सा केमिकल खरीदना चाहिए, पर I am sure ये वीडियो खत्म होने से पहले आप अपना डिसीजन डेफिनेटली बना लोगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके कॉस्ट और कवरेज की। देखिए हम यहाँ पे कॉस्ट या फिर कवरेज को डायरेक्टली कंपेयर नहीं करेंगे, कौन सा वाला जो है वो सस्ता है, कौन सा ज़्यादा कवरेज देता है, क्योंकि देखिए Sika cool coat की बात करें तो यहाँ पे मैं एग्जैक्ट फिगर तो आपको नहीं दे रहा हूँ, पर ये अफोर्डेबल केमिकल, ये थोड़ा सा आपको कंपेरेटिवली सस्ता मिल जाता है dr fixit newcoat cool से, पर सस्ता होने के साथ ही हमें थोड़ा सा कम कवरेज देता है, तो मतलब हमें थोड़ा सा ज़्यादा केमिकल खरीदना होगा। पर dr fixit न्यू कोल थोड़ा एक्सपेंसिव है और कंपेरेटिवली ये ज़्यादा कवरेज देता है, तो this will become one and the same thing. तो इस चीज़ को हम यहाँ पे कंपेयर नहीं कर सकते, तो फिर से यहाँ पे आपके लिए थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि इनकी प्रॉपर्टीज़ को हम रेटिंग देंगे और लास्ट में वैल्यू फॉर मनी रेटिंग देंगे, बेस्ड ऑन विच आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि इन दोनों में से आपके लिए कौन सा वाला केमिकल जो है वो परफेक्ट है। तो सबसे पहले जिसके लिए ये केमिकल बना है उसको रेटिंग देंगे waterproofing को। तो Sika cool coat को यहाँ पे मिल जाते हैं 4 आउट ऑफ 5 स्टार और dr fixit newcoat cool को मिल जाते हैं 5 आउट ऑफ 5 स्टार। तो यहाँ पे हम ये क्लेम कर सकते हैं कि dr fixit newcoat cool जो है वो 100% वाटर प्रूफ है, पर Sika cool coat को क्या है कि हमने 4 आउट ऑफ 5 स्टार दिए है, जिसे हम बढ़िया बोल सकते हैं। This is also not bad.
तो अगर आप चाहे तो इसे भी प्रीफर कर सकते हैं, पर इससे पहले हम बाकी की सभी प्रॉपर्टीज़ को भी रेटिंग देंगे। नेक्स्ट है हीट रिफ्लेक्टेंस, यानी कि कौन सा वाला केमिकल जो है वो आपके घर को बढ़िया तरीके से ठंडा रखेगा। अगर आप इस प्रॉपर्टी को ध्यान में रख के केमिकल खरीद रहे हैं कि आपको ऊपर से reflective coating, ultraviolet rays, infrared rays और सूरज से आने वाली हीट वेव से अगर आपके घर को बचाना है तो कौन सा वाला केमिकल आपके लिए बेहतर है। तो यहाँ पे Sika Cool Coat को मिल जाते हैं फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार और doctor Fixit new coat cool को मिल जाते हैं four out of five star. तो देखिए दो मेन प्रॉपर्टीज़ जिसकी वजह से ये दोनों पेंट को बनाया गया है, एक तो waterproofing, इसमें dr fixit newcoat बाजी मार जाता है, और दूसरा है हीट रिफ्लेक्टेंस, मतलब घर को कौन सा वाला केमिकल ठंडा रखेगा, इसमें Sika Cool Coat बाजी मार जाता है। तो फिर से यहाँ पे दोनों ही केमिकल्स को 50-50% हम दे सकते हैं। पर मैं आपको ये बता दूं कि four out of five star is not bad. यहाँ पे अगर दो स्टार मैंने दिए होते तो ये सोचने वाली बात थी कि वी शुड नॉट use कोई भी केमिकल। नेक्स्ट हम रेटिंग देंगे इनकी ड्यूरेबिलिटी को, मतलब एक बार लगाने के बाद ये केमिकल्स कितने टिकते हैं, कौन सा वाला केमिकल ज़्यादा टिकेगा। तो यहाँ पे इन दोनों ही केमिकल्स को मिल जाते हैं फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार. ठीक से अगर आपने एक बार साउंड सरफेस पे इन दोनों ही केमिकल को लगा दिया, ये कम से कम सात से आठ साल तक तो निकलेंगे ही नहीं, अगर आपने ये साउंड बेस पे लगाया है तो। तो इसके तो इन दोनों ही केमिकल्स की ड्यूरेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, ये लॉन्ग टर्म टिकते हैं। और आखिर में बेस्ड ऑन एवरीथिंग सभी प्रॉपर्टीज़ कंसिडर करते हुए waterproofing, heat reflectance, durability, cost, coverage, ये सभी चीज़ें कंसिडर करते हुए मैंने लास्ट में वैल्यू फॉर मनी रेटिंग दी है। तो बेस्ड ऑन दिस, इस रेटिंग पर से आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपको इन दोनों में से कौन सा केमिकल लेना है। तो यहाँ पे इन दोनों ही केमिकल्स को मिल जाते हैं फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार, मतलब आप इन दोनों में से कोई भी केमिकल प्रेफर कर सकते हैं। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपकी मेन प्रायोरिटी, मतलब waterproofing के साथ साथ पहली प्रायोरिटी ये है कि आप हीट रिफ्लेक्टेंस चाहते हैं, अपने घर को थोड़ा सा ठंडा रखना चाहते हैं, तो you should prefer Sika cool coat. और अगर आपके घर में लीकेजेस ज़्यादा है, माइक्रो क्रैक्स बहुत ज़्यादा डेवलप हुई है, तो आप doctor Fixit new coat cool के साथ जा सकते हैं। नो डाउट ये भी आपके घर को ठंडा रखने में तो मदद करेगा ही करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.